क्या नाम है? हर्डमानिया। प्रैक्टिस करो जिससे कि माइंड में, ठीक है। हाय बच्चों, हेलो एवरीवन, क्या हाल चाल मेरे बालकों? आई होप सब बहुत अच्छे होंगे और अपनी पढ़ाई जबरदस्त तरीके से कर रहे हो बेटा। तो यहाँ पर एनिमल किंगडम के अंदर आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं hemichordata को। समझ पा रहे हो किसको डिस्कस करेंगे? Hemichordata. अब यहाँ पर ध्यान से सुन लो, एक पर्टिकुलर एनिमल था जिसके अंदर ऐसा लगा पहले साइंटिस्ट को कि नोटोकॉर्ड प्रेजेंट है। क्या प्रेजेंट है? नोटोकॉर्ड प्रेजेंट है। लेकिन तो उन्होंने क्या करा, उठा करके कॉर्डेटा में रख दिया। एक कहानी सुना रहे हैं, ठीक है। क्या हुआ, कॉर्डेटा में रख दिया। फिर साइंटिस्ट सुबह उठा और देखा ये तो नोटोकॉर्ड नहीं है, नोटोकॉर्ड नहीं है, नोटोकॉर्ड की तरह ही कोई दूसरा स्ट्रक्चर है। समझ पा रहे हो, नोटोकॉर्ड की तरह ही कोई दूसरा स्ट्रक्चर है, लेकिन हम इसको नोटोकॉर्ड नहीं कह सकते, ये नोटोकॉर्ड नहीं है। तो साइंटिस्ट ने कहा ना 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 जी ना, इसको कॉर्डेटा से हटाओ, कॉर्डेटा से हटाओ। और वो स्ट्रक्चर क्या था मेरे बच्चों, तो वो स्ट्रक्चर था स्टोमोकॉर्ड, ठीक है। क्या था? स्टोमोकॉर्ड था स्ट्रक्चर। और स्टोमोकॉर्ड मिलने की वजह से इस, इस एनिमल को उठा करके एक अलग जगह दी गई क्लासिफिकेशन में, क्या? Hemichordata. लगी बात समझ? अभी आगे पढ़ाएंगे तो बताएंगे। चलो भाई, हैबिट एंड हैबिटाट, भाई साहब कहाँ रहते हैं ये, कहाँ रहते हैं हेमिकॉर्डेट्स? तो देखो ये पूरी तरीके से मरीन होते हैं, ठीक है, मरीन, ठीक है। और मैरीन कैसे? ओनली एंड ओनली, और ओनली एंड ओनली को हम क्या कहते हैं? एक्सक्लूसिवली, ठीक है, एक्सक्लूसिवली मैरीन, ठीक है। लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, तो बेटा अब देखो, अब हम यहाँ पर समझ चुके हैं कि सारे के सारे कैसे एनिमल्स हैं, हायर एनिमल्स, हम हायर एनिमल्स की तरफ बढ़ रहे हैं, तो यहाँ पर दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है। लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन कैसा होगा? ऑर्गन सिस्टम लेवल होगा, ठीक है, ऑर्गन सिस्टम लेवल होगा, ठीक है। सिमेट्री कैसी होगी? कैसी सिमेट्री होगी? बाइलेटरल, ठीक है, बाइलेटरल सिमेट्री है ना मेरे बच्चों। चलो बॉडी प्लान कैसा होगा? Tube within tube, tube within tube. चलो सीलोम प्रेजेंट होगी कि एब्सेंट होगी? प्रेजेंट होगी, ठीक है, सीलोम प्रेजेंट। और जिनमें ट्रू सीलोम होती है उनको क्या कहते हैं? यूसीलोमेट, ठीक है, यूसीलोमेट कहते हैं। जर्म लेयर्स कितनी होंगी? ट्रिप्लोब्लास्टिक, ठीक है, ट्रिप्लोब्लास्टिक।
चलो भाई सेगमेंटेशन होगा, सेगमेंटेशन होगा तो सेगमेंटेशन नहीं होगा मेरे बच्चों, सेगमेंटेशन एब्सेंट, सेगमेंटेशन एब्सेंट। इतनी बात समझ में लगी। अब आगे चलते हैं। देखो भाई, देखो ये है बलैनोग्लॉसस। क्या है? बलैनोग्लॉसस। तो इसकी बॉडी के देखो पहला प्रोबोसिस दिख रही है, फिर ये रीजन कॉलर दिख रहा है, this is proboscis, this is collar, और ये पीछे का बॉडी, बॉडी पार्ट। लगी बात समझ। तो देखो एक वॉर्म लाइक स्ट्रक्चर है ना, कैसा है? वॉर्म लाइक स्ट्रक्चर, ठीक है। तो अगर बॉडी स्ट्रक्चर देखें, एक्चुअल में वॉर्म नहीं है बेटा, एक्चुअल में वॉर्म नहीं है, ठीक है। देखो <clears throat> worm like body, worm like body, और कैसी है? सिलिंड्रिकल, सिलिंड्रिकल, ठीक है। अब देखो ध्यान दो, ये जो कॉलर रीजन है ना, यहीं पर देखा था साइंटिस्ट ने क्या कि ऐसा लगा कि नोटोकॉर्ड है, लेकिन बाद में वो नोटोकॉर्ड नहीं ना थी बेटा, वो क्या था? वो थी स्टोमोकॉर्ड। इसी वजह से कॉर्डेटा में तो रख नहीं सकते, क्योंकि कॉर्डेटा में सिर्फ और सिर्फ वही एनिमल रखे जाते हैं जिनके पास नोटोकॉर्ड हो। चलो आगे चलते हैं। तो इनका डाइजेशन भाई कैसा होगा? डाइजेशन कंप्लीट होगा और इसके साथ साथ ही एक्स्ट्रा सेल्यूलर होगा, ठीक है बच्चों, कंप्लीट एंड एक्स्ट्रा सेल्यूलर। लगी बात समझ। रेस्पिरेशन, तो भैया मैरीन है, पानी में रहते हैं, जल में रहते हैं, तो रेस्पिरेशन गिल्स की हेल्प से होगा, ठीक है। Circulation, open circulatory system, open circulatory system होगा प्रेजेंट। लगी बात समझ। अब एक्सक्रीशन पे आते हैं। एक्सक्रीशन कैसे होगा बच्चों? तो एक्सक्रीशन होगा प्रोबोसिस ग्लैंड की हेल्प से, ठीक है, प्रोबोसिस ग्लैंड की हेल्प से, ठीक है। लोकोमोशन, तो जो एपिडर्मल टिश्यू है वो हेल्प करेगा लोकोमोशन में, एपिडर्मल टिश्यू। और यहाँ पर कुछ सीलिया भी प्रेजेंट रहते हैं, ठीक है, क्या प्रेजेंट रहते हैं? सीलिया। नर्वस सिस्टम, तो यहाँ पर नर्व रिंग होती है, ठीक है, नर्व रिंग होती है। लगी बात समझ, आगे बढ़ा जाए। चलो भाई रिप्रोडक्शन। अब बात आती है भैया यूनिसेक्सुअल हैं कि बाइसेक्सुअल हैं, ठीक है, यूनिसेक्सुअल हैं कि बाइसेक्सुअल हैं, तो बेटा दे आर यूनिसेक्सुअल, यानी कि सेक्स सेपरेट होंगे, सेक्सेस आर सेपरेट. लगी बात समझ? सेक्सेस कैसे होंगे? सेपरेट होंगे। फर्टिलाइजेशन लेकिन एक्सटर्नल होगा, ठीक है, एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन, ठीक है, यानी कि बॉडी के बाहर होगा। डेवलपमेंट डायरेक्ट होगा कि इनडायरेक्ट होगा? भैया इनडायरेक्ट होगा। इनडायरेक्ट होगा तो मतलब तुम तुरंत कहोगे कि लार्वा का नाम बताओ, उहुं, उहुं, लार्वा का नाम बताओ। तो डेवलपमेंट इनडायरेक्ट है मेरे बच्चों, और जब डेवलपमेंट इनडायरेक्ट होता है तो हम लार्वा का नाम बताते हैं तुम्हें। लार्वा का नाम है टॉर्नेरिया लार्वा, ठीक है। लार्वा का नाम क्या है? Tornaria larva. और एग्जाम्पल्स बहुत ही दो प्यारे प्यारे नाम, बेलानोग्लॉसस एंड सैकोग्लॉसस। लगी बात समझ? आगे बढ़ा जाए मेरे बच्चों। चलो अब आते हैं बेटा कॉर्डेटा पर। किस पर आते हैं? कॉर्डेटा पर। अब देखो, अब हम बार-बार हर एक क्लास में हर एक कैटेगरी में वो सब चीज़ें नहीं लिखेंगे कि लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन क्या है, सिमेट्री क्या है, सिलोम कैसी है। एक बार कॉर्डेटा में यहाँ पर लिख लेंगे और हम ये मान के चलेंगे जितने भी आगे कॉर्डेटा के कैटेगरीज हम पढ़ने वाले हैं बच्चों, उन सभी में ये सारे के सारे जो पैरामीटर्स हैं वो फॉलो होंगे। लगी बात समझ? चलो भाई, तो जनरल करेक्टर्स अगर देखे जाएं कॉर्डेटा के, तो सबसे पहले लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन बताओ, जल्दी जल्दी बताओ, सभी के सभी कॉर्डेट्स में ऑर्गन सिस्टम, ठीक है, ऑर्गन सिस्टम, ठीक है बच्चों। फिर सभी के सभी कॉर्डेट्स में सिमेट्री कैसी होगी? बाइलेटरल, ठीक है, बाइलेटरल सिमेट्री होगी सभी कॉर्डेट्स में। समझ में लगी बात? जर्म लेयर सारे के सारे कॉर्डेट्स ट्रिप्लोब्लास्टिक, ठीक है बच्चों, ट्रिप्लोब्लास्टिक होंगे। सीलोम कैसी होगी? तो सभी के सभी कॉर्डेट्स में ट्रू बॉडी सीलोम, यानी कि body cavity, true body cavity, या फिर इनको क्या बोलते हैं बेटा? यूसीलोमेट, यूसीलोमेट्स, ठीक है। बॉडी प्लान कैसा होगा? ट्यूब विद इन ट्यूब, ठीक है, ट्यूब within tube, ठीक है। सेगमेंटेशन आया ना, सभी के सभी कॉर्डेट्स में सेगमेंटेशन देखने को मिलेगा, सेगमेंटेशन इज प्रेजेंट। लगी बात समझ? तो ये हो गए जनरल कैरेक्टर्स जिनको क्या करेंगे, सारे के सारे कॉर्डेट्स पर अब अप्लाई करेंगे। अब हम हर एक कैटेगरी में बार-बार इन चीजों को लिखने से बचेंगे मेरे बच्चों, ठीक है। आगे बढ़ा जाए, चलो भाई। अब देखो, बहुत ज्यादा पूछा जाने वाला क्वेश्चन कि बताओ क्या डिफरेंस है। चार स्टेटमेंट इस साल NEET के एग्जाम में आया और उसमें पूछा था कि बताओ कौन सा ट्रू, कौन सा फॉल्स, कौन सा नॉन कॉर्डेट का, कौन सा कॉर्डेट का, ठीक है। तो यहाँ पर हम करेंगे डिफरेंशिएट और तुम मेरे साथ लिखोगे। चलो, तो नंबर वन, सबसे पहले नाम के अकॉर्डिंग देखो, नाम क्या है, नॉन कॉर्डेट, मतलब नोटोकॉर्ड नहीं है, ठीक है। Notochord is absent, notochord is absent, ठीक है मेरे बच्चों। दूसरा कैरेक्टर क्या हुआ, दूसरा कैरेक्टर हम नर्वस सिस्टम को लेंगे। किसको लेंगे? नर्वस सिस्टम को, और उसमें भी कौन, सीएनएस, सेंट्रल नर्वस सिस्टम, ठीक है। इनका कैसा होता है, कैसा होता है बेटा, वेंट्रल है कि डॉर्सल है, और हॉलो है कि कैसा है, सॉलिड है, सिंगल है कि डबल है, इन चीजों को लेकर के डिफरेंशिएशन होता है। तो देखो जो नॉन कॉर्डेट का सीएनएस है इज, पहली बात तो वेंट्रल, ठीक है बच्चों, वेंट्रल, देन कैसा है, सॉलिड है, कैसा है बच्चों, सॉलिड है, प्लस डबल है, कैसा है, एंड डबल। लगी बात समझ। तीसरा कैरेक्टर हार्ट, अपन का हार्ट किधर, वेंट्रल साइड, तो नॉन कॉर्डेट का किधर, डोर्सल साइड, ठीक है। The heart is, heart is on dorsal side of the body, ठीक है, dorsal side of the body. लगी बात समझ। चौथा कैरेक्टर क्या है, तो चौथा कैरेक्टर है बेटा फेरिंजियल गिल स्लिट्स। क्या है, फेरिंजियल गिल स्लिट्स, इसमें नहीं होते हैं, गिल स्लिट्स आर अब्सेंट। और पांचवा कैरेक्टर कौन सा है कि जो पोस्ट एनल टेल है वो नॉन कॉर्डेट्स में नहीं होती है, ठीक है, post anal tail is absent मेरे बच्चों, लगी बात समझ, ठीक है। अब देखो रट्टा मारने का नहीं, रट्टा मारने का नहीं बेटा। तो देखो जो इधर अब्सेंट होगा वो इधर प्रेजेंट होगा, जो इधर प्रेजेंट होगा वो इधर अब्सेंट होगा, ठीक है। चलो देखते हैं भाई, पहला नोटोकॉर्ड अब्सेंट है तो यहाँ पर नोटोकॉर्ड प्रेजेंट। भैया नाम ही नोटोकॉर्ड के बेस पे दिए हैं, ठीक है। नोटोकॉर्ड इज प्रेजेंट, ठीक है। नंबर दूसरा क्या कह रहा है भाई, अब देखो, अब दिमाग लगाना पड़ेगा। सीएनएस वेंट्रल है, यानी कि वेंट्रल का उल्टा डॉर्सल, ठीक है, डॉर्सल। सॉलिड का उल्टा हॉलो, ठीक है, हॉलो। एंड डबल का उल्टा सिंगल, ठीक है, एंड सिंगल। चलो थर्ड क्या कह रहा है, heart is on dorsal side of the body, मतलब अपन का किधर है, ventral side. Heart is on ventral side of the body, ventral side of the body मेरे बच्चों। चलो गिल स्लिट्स प्रेजेंट होंगे कॉर्डेट्स में, ठीक है, गिल स्लिट्स आर प्रेजेंट, ठीक है। और पांचवा character post anal tail is also present, post anal tail is also present, ठीक है बेटा। एकदम रट लोगे तुम ये पांचों के पांचों कैरेक्टर एक के केस में और दूसरे के केस में उसे उल्टा करते चलना। लगी बात समझ? तो आगे बढ़ा जाए। चलो फिर आगे बढ़ते हैं और कॉर्डेटा पे चलते हैं। सबसे पहले urochordata, देन सिफेलोकॉर्डेटा और फिर चलेंगे हम लोग वर्टिब्रेटा पे, ठीक है। चलो भाई आगे बढ़ा जाए, चलो आगे बढ़ते हैं। देखो अब कौन आ गया बेटा, यूरोकॉर्डेट, ठीक है। यूरो का मतलब क्या होता है, यूरो का मतलब होता है टेल। क्या मतलब होता है, टेल। और कॉर्डेट मतलब वही प्रेजेंस ऑफ नोटोकॉर्ड, मतलब नोटोकॉर्ड कहाँ देखने को मिलेगी, टेल रीजन में। लेकिन थम जाओ, थम जाओ, थम जाओ, ध्यान दो, टेल रीजन में भी किसके, सिर्फ और सिर्फ लार्वा के, एडल्ट में नोटोकॉर्ड नहीं होती मेरे बच्चों, ठीक है। तो देखो जरा, और यहाँ पर दोगे ध्यान, जो नोटोकॉर्ड होती है वो किसमें प्रेजेंट होती है, सिर्फ और सिर्फ लार्वल स्टेज में, ठीक है, प्रेजेंट इन टेल, और किसकी टेल में? इन लार्वा, ठीक है, किसकी टेल में बेटा? लार्वा की टेल में। अब देखो, अब यहाँ पे ध्यान दो, ये है अपना एक यूरोकॉर्डेट और इसका नाम है हर्डमानिया। क्या नाम है? हर्डमानिया। अब ये देखो यहाँ पर ये कैसे होते हैं बेटा? मूव नहीं करते, एक जगह पे रहते हैं। कैसे होते हैं? एक जगह पे रहते हैं। और इनकी बॉडी पर बाहर से एक प्रोटेक्टिव कवरिंग होती है। क्या कहते हैं? टेस्ट। क्या कहते हैं? बॉडी प्रोटेक्शन टेस्ट, या टेस्ट को ही क्या बोलते हैं बेटा? ट्यूनिक। क्या बोलते हैं? ट्यूनिक, ठीक है। डाइजेशन कैसा होगा? Complete and extra cellular, complete and extra cellular, ठीक है। रेस्पिरेशन कैसे करेंगे? तो ये रेस्पिरेशन करेंगे गिल स्लिट्स की हेल्प से, ठीक है। किसकी हेल्प से रेस्पिरेशन करेंगे? गिल स्लिट्स की हेल्प से रेस्पिरेशन, गिल स्लिट्स की हेल्प से रेस्पिरेशन करेंगे, ठीक है। सर्कुलेशन, भैया सर्कुलेशन, अब ध्यान दो, पूरे के पूरे कॉर्डेटा में सर्कुलेशन कैसा? क्लोज। कैसा सर्कुलेशन? क्लोज। लेकिन ये है एक्सेप्शन, कौन? urochordata. इसमें सर्कुलेशन होता है ओपन, और यही इसको एक्सेप्शन बनाता है। क्या बनाता है बच्चों? एक्सेप्शन इन कॉर्डेटा, ठीक है। चलो भाई अब आ जाओ, एक्सक्रीशन कैसे होगा? तो एक्सक्रीशन होगा न्यूरल ग्लैंड की हेल्प से। किसकी हेल्प से? न्यूरल ग्लैंड की हेल्प से होगा एक्सक्रीशन। लोकोमोशन एक ही जगह रहता ना बेटा, सिर्फ लार्वा ही चलेगा, तो लोकोमोशन होगा एब्सेंट। और अगर बात करें लार्वा की, तो इसके पास टेल होती है जिसकी हेल्प से यूं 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 लोकोमोशन करता है, ठीक है। आगे बढ़ा जाए, आगे बढ़ा जाए बच्चे, चलो। <coughs> नर्वस सिस्टम बहुत सिंपल होगा, बहुत सिंपल होगा, और सेंस ऑर्गन्स भी बहुत सिंपल होते हैं, ठीक है। रिप्रोडक्शन, रिप्रोडक्शन, अब ये यूनिसेक्सुअल है कि बाइसेक्सुअल है? तो ये कैसा है बच्चों? हर्माफ्रोडाइट, हर्माफ्रोडाइट। और तुम बताओगे कि हर्माफ्रोडाइट किसको कहते हैं? जिनमें एक ही बॉडी में दोनों सेक्स हों, यानी कि बाइसेक्सुअल, बाइसेक्सुअल, ठीक है। Fertilization will be, no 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 no, fertilization will be external, एक्सटर्नल। और डेवलपमेंट कैसा होगा? इनडायरेक्ट। कैसा होगा बच्चों? इनडायरेक्ट। फिर से वही क्वेश्चन, लार्वा का नाम बताओ, तो भैया बता रहे हैं लार्वा इज टैडपोल। क्या नाम है? टैडपोल। अब ध्यान दो, ध्यान दो मेरे बच्चों, देखो अगर किसी और भी एनिमल की बात करें या फिर ह्यूमन का एग्जांपल ले लो, तो जो एम्ब्रियो होता है उसमें एडवांस कैरेक्टर है कि एडल्ट में एडवांस कैरेक्टर है? तो भैया जाहिर सी बात है हमेशा एडवांस कैरेक्टर किसमें होता है? एडल्ट में। लेकिन यहाँ पर, यहाँ पर क्या है बच्चे? नोटोकॉर्ड क्या है? प्रेजेंस ऑफ नोटोकॉर्ड होना एक एडवांस कैरेक्टर है या फिर प्रिमिटिव कैरेक्टर है? भैया एडवांस है। लेकिन देखो लार्वा की टेल में नोटोकॉर्ड है और एडल्ट में नोटोकॉर्ड नहीं है, तो बताओ कुछ उल्टा लग रहा है ना कि लार्वा एडवांस है और जैसे ही एडल्ट बना तो वो प्रिमिटिव हो गया। तो इस टाइप के मेटामॉर्फोसिस जिसमें larva contain the advance character and जब मेटामॉर्फोसिस होकर के एडल्ट बनता है then adult does not contain the advance character, it is primitive. Then हम क्या कहते हैं? This type of metamorphosis is known as retrogressive. कैसी बेटा? रेट्रोग्रेसिव मेटामॉर्फोसिस। और इसको सब इंपॉर्टेंट मार्क करेंगे, बहुत पूछा जाता है रेट्रोग्रेसिव मेटामॉर्फोसिस। लगी बात समाज, मॉर्फोसिस, ठीक है। और इसके एग्जाम्पल कितने हैं? दो, एक्सीड, एक्सीडिया, हार्डमानिया, साल्पा, डोलियोलियम, चार है बेटा। कितने एग्जाम्पल हैं? चार एग्जाम्पल हैं। और तुम इसको याद रखोगे, सबसे ज्यादा याद रखोगे रेट्रोग्रेसिव मेटामॉर्फोसिस, मतलब पुराने तरीके की, रेट्रो वाले गाने आते हैं ना, पुराने जमाने के गाने, ठीक है। और जब लार्वा प्रिमिटिव हो और डेवलप होकर के एडल्ट बना ले और उसमें एडवांस कैरेक्टर हो तो कहते हैं प्रोग्रेसिव मेटामॉर्फोसिस। क्या कहते हैं बच्चों? प्रोग्रेसिव मेटामॉर्फोसिस, ठीक है। आगे बढ़ा जाए, नेक्स्ट पे चलते हैं। हम्म, सिफेलोकॉर्डेट्स, ठीक है। सिफेलो का मतलब क्या है बेटा? अब देखो सिफेलो का मतलब क्या है? हेड। और कॉर्डेटा मतलब, मतलब प्रेजेंस ऑफ नोटोकॉर्ड, ठीक है। तो देखो नोटोकॉर्ड कहाँ पर होगी? तो ऐसा लगता है सुनने में कि सिर्फ हेड में नोटोकॉर्ड है, लेकिन ऐसा नहीं होता है, पूरी बॉडी में नोटोकॉर्ड होगी और इंक्लूडिंग द हेड, ठीक है। और पूरी लाइफ ये परसिस्ट करेगी, यानी कि प्रेजेंट रहेगी, ठीक है। नोटोकॉर्ड तो लिखा है तो हम प्रेजेंट से लिखेंगे, प्रेजेंट इन Whole body including head, समझ रहे हो, इंक्लूडिंग हेड, ठीक है। और ये पूरे जीवन भर प्रेजेंट रहेगी। ऐसा है कि लार्वा में थी, एडल्ट में नहीं, एडल्ट में है, लार्वा में नहीं, ऐसा कुछ नहीं होगा, ठीक है। बॉडी, इनकी बॉडी ट्रांसपेरेंट होती है। कैसी होती है? ट्रांसपेरेंट बॉडी, ट्रांसपेरेंट बॉडी, ठीक है। डाइजेशन कंप्लीट है, एक्स्ट्रा सेलुलर है, कोई दिक्कत नहीं, कंप्लीट एक्स्ट्रा सेलुलर, ठीक है। रेस्पिरेशन कैसा होगा? जनरल बॉडी सरफेस, ठीक है बेटा, जनरल बॉडी सरफेस से होगा respiration. Circulation close circulatory system होगा, मस्त अपन की तरह क्लोज्ड सर्कुलेटरी सिस्टम, ठीक है। और दिमाग लगाने की जरूरत नहीं, हार्ट कहाँ होगा, हार्ट कहाँ होगा, कॉर्डेटा है और अभी लिखा के आए हैं हार्ट कहाँ होगा, वेंट्रल साइड, ठीक है। एक्सक्रीशन कैसे होगा? सोलेनोसाइट्स की हेल्प से, ठीक है, थ्रू सोलेनोसाइट्स। किसकी हेल्प से होगा? सोलेनोसाइट्स की हेल्प से होगा, ठीक है। लोकोमोशन कैसे होगा? लोकोमोशन कैसे होगा? अनड्यूलेटिंग। कैसा? अनड्यूलेटिंग, समझ पा रहे हो? अनड्यूलेटिंग। चलो भाई आगे बढ़ा जाए। हम्म, नर्वस सिस्टम सिंपल ब्रेन होगा यहाँ पर, सिंपल ब्रेन होगा यहाँ पर नर्वस सिस्टम में। सेंस ऑर्गन्स में कुछ सेंसरी पपाइली होंगे। क्या होगा बेटा? सेंसरी पेपाइली, ठीक है। रिप्रोडक्शन कैसा होगा? दे आर अगेन यूनिसेक्सुअल, ठीक है, यूनिसेक्सुअल यानी कि separate sex, separate sex, male female अलग अलग। फर्टिलाइजेशन इज एक्सटर्नल, ठीक है बच्चों, एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन। चलो आगे बढ़ा जाए। डेवलपमेंट कैसा होगा? इनडायरेक्ट होगा बच्चों, इनडायरेक्ट होगा। और एग्जाम्पल में आ गया ब्रैंकियोस्टोमा, और इसी को कहते हैं amphioxus. Important, important common name इसका होता है लैंसलेट। क्या होता है? लैंसलेट। इसको याद रखोगे बेटा, ठीक है। तो आज हम लोगों ने क्या क्या पढ़ा? urochordata पढ़ा, Cephalochordata पढ़ा और उससे पहले hemichordata पढ़ा और कॉर्डेट्स और नॉन कॉर्डेट्स के बीच में कुछ डिफ्रेंसिएशन किया और कॉर्डेट्स के जनरल कैरेक्टर्स को पढ़ा। मिलते हैं बेटा नेक्स्ट क्लास में अगली कैटेगरी के साथ। तब तक के लिए पढ़ते रहो और लगातार रिवीजन भी करते रहो। एग्जाम्पल्स को कॉपी पर लिख लिख के प्रैक्टिस करो जिससे कि माइंड में एकदम सेट हो जाए। ठीक है बेटा, बाय बाय।